अब फिल्में करीब है तो कॉलेज काल से हम सभी प्रकार की अच्छी फिल्में देखते थे, बंगला, मलयालम, तेलुगु। उस समय ये समांतर फिल्म नाम से एक नया एक ट्रेंड चला था, वो सभी फिल्में हम देखते थे। इसलिए फिल्म यह एक समाज को एजुकेट करने का, जागृत करने एक बड़ा प्रभावी माध्यम हो सकता है, यह विचार आया और इसलिए भारतीय चित्र साधना की यात्रा शुरू हुई है। लेकिन इसमें तीन शब्द हैं, भारतीय चित्र साधना। इसमें मैं चित्र यानी फिल्म विषय का एक्सपर्ट नहीं हूँ। यहाँ बैठे लोग एक्सपर्ट सामने बैठे हैं और आप भी हैं। मैं भारतीय के बारे में जानता हूँ, साधना जानता हूँ, तो उस पर ज़्यादा बोलूँगा। फिल्में खूब देखिए, बात सही है। तो भारतीयता क्या है, इसको समझना आवश्यक है। साधारणतः यहाँ पर अनेक छात्र बैठे हैं, ये शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल है, इसलिए फीचर फिल्म की बात मैं जानता भी कम हूँ और मैं कम करूँगा। आगे इन लोगों ने जो शॉर्ट फिल्म बनानी है उसमें कैसे टॉपिक चुनने चाहिए, भारतीयता को कैसे हम लोग उसमें उजागर कर सकते हैं। समाज में है, खूब दिखती है, उसको देखना, उसको दिखाने की दृष्टि आती है तो दिल को बात छू जाती है, यह ध्यान में आता है। तो भारतीयता क्या है उसको समझना, bharat की कुछ विशेषताएं हैं। कल ही यहाँ पर एक चर्चा हो रही थी, शायद पहले ही सत्र था, मनोरंजन या एजेंडा, ऐसा एक विषय था। तो प्रधान क्या है, मनोरंजन है या एजेंडा है, ऐसा एक विषय था। तो ये विषय वास्तव में भारतीय विचार का नहीं है, क्योंकि भारतीय विचार बाइनरीज में नहीं सोचता है, दिस और दैट ये नहीं है। तो भारतीय विचार दिस एंड दैट दोनों है, यह bharat की विशेषता है। अब एजेंडा शब्द को एक अलग कॉनोटेशन है, जैसे आजकल के लिबरल लोगों ने लिबरल शब्दों को ही बहुत संकुचित कर दिया है, इसलिए अभी अपने आप को लिबरल कहने का बड़ा संकोच होता है, क्योंकि जो, जो लोग अपने आप को लिबरल कहते हैं, they have proved to be highly liberal, non open.
लेकिन मनोरंजन के लिए मनोरंजन, कला के लिए कला, ये bharat का विषय नहीं है, bharat का विचार नहीं है। तो हमारे यहाँ अब ये फिल्म ये कला ही है, कल यहाँ पर खूब अच्छी तरह से कहा गया है। और फिल्म में काम करने वालों को कलाकार ही कहते हैं, मतलब कला है ही। तो हमारे यहाँ bharat की विशेषता है कि Bharat has been a unique society, country, people, राष्ट्र, क्योंकि उसका जो जीवन का दृष्टिकोण है, व्यू ऑफ लाइफ है, it is based in spirituality, वो अध्यात्म आधारित है, इसलिए वो होलिस्टिक है, इसलिए इंटीग्रल है, इसलिए it sees the entire creation connected, इसलिए वसुधैव कुटुंबकम है। मैं थोड़ी लंबी बात करूंगा, लेकिन फिर मैं इस विषय पर आऊंगा कल के चर्चा पर। तो इसने bharat के पर्सनैलिटी को शेप किया है, समाज के लोगों का। उसका पहला सेलिएंट फीचर है, bharat मानता है एकम सद विप्राह बहुधा वदंती, सत्य एक है, ईश्वर एक है, उसके नाम अनेक हो सकते हैं, वहां तक पहुंचने के मार्ग विभिन्न हो सकते हैं, सब समान है। ये bharat का विचार है। इसलिए bharat के साथ एक शब्द प्रयोग जनरली एक एट्रीब्यूट किया गया है कि हम टॉलरेंट हैं, ऐसा है ना, हम सहिष्णु हैं, ऐसा कहते हैं। लेकिन टॉलरेंस शब्द ये bharat का नहीं है। 1893 शिकागो स्पीच जो स्वामी विवेकानंद गए थे, it was parliament of world religions, उसमें अनेक रिलीजन के लोग आए थे। मैक्सिमम वेयर बिलीविंग कि उनका ही रिलीजन सत्य है, बाकी झूठ है। इसको फॉलो करने वाले ही स्वर्ग में जाएंगे, बाकी नरक में ही जाएंगे। उन्हें नरक में जाने से बचाने का पवित्र कार्य हमको ही करना है। हर बार ही आ रहा है। उसके दो ही मार्ग है, convert them by force, fraud, allurement और किल देम। असंख्य हत्याएं हुई है। इसमें कुछ उदार विचार के लोगों को लगा this killing doesn't look good, let us have a better face. So they came with a very liberal idea, let us tolerate them.
टॉलरेंस शब्द bharat का नहीं। मैं जब कहता हूं कि मैं आपको टॉलरेट कर रहा हूं, मतलब मेरा तो मारने का मन कर रहा है, लेकिन अच्छा नहीं दिखेगा इसलिए नहीं मारूंगा। I will tolerate you till you get converted. तो bharat का विचार क्या है? तो स्वामी विवेकानंद ने उस भाषण में कहा था, we go beyond tolerance and we accept all ways to be true. तो सबका स्वीकार ये bharat की विशेषता है, टॉलरेंस नहीं है। इसलिए उन्होंने कहा, I am proud to tell you that I am from a country where in our divine language Sanskrit there is no word for exclusion, because we do not exclude anybody, anything. चराचर सृष्टि में, इसलिए हमारे यहाँ सभी मंदिरों में आरती होती है। आरती के अंत में धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भाव हो, विश्व का कल्याण हो, सारे bharat के सभी मंदिरों में होता है। इस भगवान को मानने वालों का कल्याण ऐसा कभी नहीं कहा है। यह bharat का विषय है। तो नैरेटिव कैसा हो तो हम सहिष्णुता नहीं, सबका स्वीकार, ये bharat है। Unity in diversity, to see unity in the diverse form, diverse manifestations, ये bharat की विशेषता है। इसलिए India is a country of diverse cultures, ये हमको सबको बताया जाता है, लेकिन ये सही नहीं है। We don't have diverse cultures, सही है। यानी हम जो फिल्म बनाएंगे, जो करेंगे, स्क्रिप्ट लिखेंगे, उसमें अगर शब्दों का ठीक चयन करेंगे, अपनी बात सीधी पहुंच सकती है। एक बार मणिपुर इम्फाल में मेरा एमबीए स्टूडेंट्स के साथ बातचीत थी। मेरे पहले के वक्ता ने मेरा परिचय कराया, थोड़ा ही talked about the topic also. He described कि Bharat is a country of diverse cultures. ऐसा नहीं था कि मैंने ये बात वहां पहली बार सुनी थी, कि पहली बार मुझे खटकी हो, for the first time it came to my mind, ये सही नहीं है। जब मेरी बारी आई तब मैंने कहा कि इन सज्जन ने जो कहा है कि India is a country of diverse cultures, ये सही नहीं है। सब लोग चौंक गए, आपके मन में प्रश्न होगा ही। फिर मैंने कहा सही है कि India has a culture that celebrates diversity. तो सबने तालियां बजाई, और वो स्वयंसेवक नहीं थे, तो उनके दिल को बात छू गई, हाँ ये बात सही है। तो डाइवर्सिटी को सेलिब्रेट करने का सिखाने वाली हमारी कल्चर संस्कृति एक है, उसका आधार अध्यात्म है। इसलिए <clears throat> तीसरी विशेषता है कि every soul is potentially divine. अब यह सोल शब्द स्त्री पुरुष दोनों को समान रूप से लागू होता है, तो दोनों में यह पोटेंशियल डिविनिटी इक्वली है, यह केवल bharat मानता है। And the goal of human life is to manifest the divinity within by controlling nature internal and external. अंतर्गत बाह्य प्रकृति का नियमन करते हुए ये अंदर के देवत्व को प्रकट करना है। इसके चार मेजर मार्ग बताए हैं, भक्ति योग, कर्म योग, ज्ञान योग, राजयोग। bharat के बाहर विचार होता तो you can choose either of this four, not two, ये या वो। यहां स्वामी विवेकानंद कहते any of this four और मोर और ऑल एंड बी फ्री। तो प्रत्येक व्यक्ति का मुक्ति के तरफ जाने का मार्ग इंडिविजुअल उसके प्रकृति के अनुसार हो सकता है। इसलिए विवेकानंद ने शिकागो स्पीच में शिव महिम्न स्तोत्र को कोट किया था, रुचि नाम वैचित्र्यात रुजु कुटिल नाना पथजुषाम। एक परिवार में पांच लोग हैं, माता पिता तीन बच्चे हैं। माँ ने खाना बनाया, सब्जी बनाई, लेकिन एक बेटे को लगता है कि सब्जी में थोड़ा तीखापन कम है, थोड़ी मिर्ची की चटनी मिला लेती है। किसी को लगता है थोड़ा खट्टा चाहिए, थोड़ा नींबू निचोड़ लेगी। तीसरा थोड़ा मीठा गुड़ डाल देगी, थोड़ा नींबू करेगी। हर व्यक्ति अपने अपने रुचि के अनुसार थोड़ा एडजस्ट करके उस भोजन का आनंद लेता है। ये bharat की विशेषता मुख्यतः रही है। ये मेरी उपासना, इसको हमारे यहाँ रिलीजन कहा है, which is totally different than dharma. Religion को हमारी भाषा में उपासना कहेंगे। इसलिए मेरी उपासना का मार्ग चुनने का मुझे पूर्ण स्वातंत्र है। हर एक की अलग-अलग टेस्ट हो सकती है। इसलिए हमारे श्रेष्ठ चिंतक ठेंगड़ी जी कहते थे कि bharat में religion is personal, as personal as one's own toothbrush. हर एक अलग-अलग होता है। And we have the liberty, freedom to choose my own taste. इसलिए हमारे यहाँ स्पिरिचुअल डेमोक्रेसी रही है। ये bharat की विशेषता है। अब मुक्ति के बाद आती है तो मोक्ष, मुक्ति की तरफ जाना। इसलिए हमारे यहाँ हमारे जितने भी कार्यकलाप समाज में हैं उनका उद्देश्य मुक्ति की तरफ जाने का होना चाहिए। इसलिए विद्या के लिए कहा है सा विद्या या विमुक्तये, कला के लिए कहा है सा कला या विमुक्तये।
इसलिए कला के बारे में जो कहा है, सत्यम शिवम सुंदरम, तो फिल्म अगर कला है उसके माध्यम से हमको सत्य बताना चाहिए, विचार बताना चाहिए। उसको आप एजेंडा मत कहिए। एजेंडा मतलब जो मैं सत्य मानता हूं वही कहूंगा और दूसरे किसी को नहीं आने दूंगा। जो सेमेटिक थॉट का मूल है वो यहाँ ऐसा नहीं है। सत्य एक है, उसके देखने के तरीके अलग हो सकते हैं, उसका परसेप्शन अलग हो सकता है। सब सब हर एक को अपनी बात कहने का अधिकार है। तो मुझे यह सत्य बताना है मेरे हर कृति के माध्यम से, कलाकृति के माध्यम से, और मुझे उस देखने वालों के अंदर जो शिवत्व है, जो अच्छाई है, जो डिविनिटी है, उसको प्रकट करने का एक मौका देना है। और वो कलाकृति सुंदर होनी ही चाहिए, उसमें कल ये भी है। इसलिए यह विचार के साथ, शिवत्व के साथ सुंदरता से प्रस्तुत करना, यह असली कला है। हर कला में यह बात आती है। नृत्य हो, पेंटिंग हो, संगीत हो, इतनी सुंदर रागदारी होती है, लेकिन आप उसके अगर लिरिक्स आप देखेंगे उसमें भी ताकत है, एक शब्दों का एक महत्व होता है। इसलिए ये बात आती है। इसलिए मुझे जो कहना ऐसा है कि bharat को हम ठीक से समझेंगे तो अपनी छोटी-छोटी फिल्मों के माध्यम से हम इसको कह सकेंगे। और ये bharat की स्पिरिचुअलिटी अनेक रूपों में मैनिफेस्ट होती रही है, आज भी हो रही है। क्या हम इसको देख कर, हम देखते तो हैं, उसको हम लोग इंटरप्रेट नहीं करते हैं। हम इंटरप्रेट कर सकेंगे क्या? जैसे एक नैरेटिव मैं अभी बात कर रहा था, तो ऑंगस मेडिसन का पुस्तक है वर्ल्ड हिस्ट्री ऑफ इकोनॉमिक्स, उसमें उन्होंने कहा है कि वर्ल्ड ट्रेड में bharat का शेयर ईस्वी सन 1 से 1500 तक हाईएस्ट 30% से अधिक था, जबकि अमेरिका यूरोप मिलाकर 2% से कम था। बेचते क्या थे हम? We are made to believe कि bharat कृषि प्रधान देश है, सबने यही सुना है। यहाँ खेती अच्छी थी, लेकिन हम अनाज बेचते नहीं थे और व्यापार करने जाते, फिर बेचते क्या थे? अनाज खाते थे, खिलाते थे और बार्टर के रूप में उसका उपयोग होता था। हमारे यहाँ टैनिंग इंडस्ट्री अच्छी थी, मरे जानवरों के चमड़े को टैनिंग करके उससे अनेक वस्तुएं बनती थी। कानपुर आगरा में बहुत पुराने समय से ये इंडस्ट्री है। यहाँ पर अच्छी मेटलर्जी थी, आयरन ओर से आयरन एक्सट्रैक्ट करना, कास्ट मोल्डिंग, कास्टिंग।
कॉपर, ब्रास, कांसा या यहाँ पर एलॉय बनते थे, पोर्टेबल फर्नेसेस होती थी और घर की महिलाएं भी इसमें खूब जानकार होती थी। एक हमारे कार्यकर्ता छत्तीसगढ़ में गए थे ट्राइबल एरिया में, कुछ महिलाएं कुछ पहाड़ से कुछ मिट्टी टोकरे में लेकर आई। उन्होंने कहा, उनका भाषण अवेलेबल है यूट्यूब पर, एक हीप से उन्होंने इनके सामने आयरन स्टार्ट करके एक छोटा टुकड़ा गला कर दिखाया, ये आयरन बना है। दूसरे से कॉपर बनाकर दिखाया। तब उन्होंने कहा, उनकी पोती सुखदा नाम की थी, उन्होंने कहा दादी ये अच्छे व्यक्ति देखते हैं, तीसरा वाला भी दिखाओ। तीसरे में गोल्ड था। इस लेडी ने बताया, ये फॉर्मली अनपढ़ थी, लेकिन वो स्पर्श से, स्मेल से she could make out ये आयरन ओर है, कॉपर ओर है, गोल्ड ओर है। उसने कहा ये मुझे मेरी माँ ने सिखाया है, उसको उसकी माँ ने सिखाया है। यानी फॉर्मली एजुकेटेड नहीं थी, इस विषय में निष्णात थी। मैं पंजाब में गया था, एक जगह बात कर रहा, उन्होंने कहा हमारे गांव में घर में दरी बुनने की परंपरा थी और मेरी दादी उसमें एक्सपर्ट थी। तो ये उद्योग जो बनते थे, यहाँ परफ्यूम इंडस्ट्री अच्छी थी, क्योंकि bharat के फूलों में सुगंध होता है, bharat के बाहर सुंदर रंग होते, सुगंध नहीं होता है। यहाँ पर कपड़ा खूब अच्छा बनता था, स्पाइसेस थे। ये सारे कहाँ बनते थे? तो कारखाने नहीं थे, तो घरों में बनते थे। घर उद्योग, प्रत्येक घर में उद्योग था। इसलिए bharat का सही वर्णन कृषि प्रधान देश नहीं, उद्योग प्रधान देश है, ये होना चाहिए। और इस वेल्थ क्रिएशन में घर की माता महिलाओं की एक्सपर्टीज थी और बच्चे घर में सीखते थे, इसलिए उनको आईटीआई जाने के लिए जरूरत नहीं थी, वहीं स्किल सीखते थे सारे। और जब पुरुष वर्ग बेचने के लिए बाहर जाते थे दिवाली के बाद, बारिश कम होने के बाद, तब घर का सारा कारोबार महिलाएं संभालती थी, पैसा इनके पास ही रहता था। They were the master of the entire जो भी कामकाज था, इसलिए उसको गृहलक्ष्मी इसलिए कहते थे। और फिर ये बारिश के पहले लौटते थे, तब तो ये संभालती थी। इसलिए पुराने फिल्मों में ऐसे गीत क्यों आते होंगे, ये समझ में आता है पढ़ने के बाद। पहले गीत ऐसे आते थे कि सावन आया बादल आए मेरे पिया नहीं आए, ऐसे गीत थे। क्योंकि अब पोस्ट तो नहीं था, टेलीफोन नहीं था, कैसे पता चलेगा बादल सावन आने वाला है, उसके पहले उनको आना है, क्योंकि खेत में बुआई करने, काम करना है।
तो इट वॉज लिंक्ड. इसलिए बादल आए तो ज्यादा आतुर होती थी, अरे अरे अब आएंगे, इतने दिन हो गए नहीं मिले वगैरह सा, या पिया गए परदेश वगैरह ऐसे गीत होते थे, वो कारण ये होता था। सहज है। इसलिए हमारे यहाँ साधारणतः आषाढ़ मास से कार्तिक मास, इस चार पांच महीनों में सर्वाधिक त्योहार क्यों आते हैं? क्योंकि क्योंकि पति घर में रहते थे उस समय, फिर बाहर निकल जाते थे। तो ये सारा देखने की दृष्टि रहेगी। एक सुंदर ब्यूटीफुल bharat की परंपरा है। जब कोई कम्युनिकेशन नहीं था, ये जो वणजारा लोग जिनको कहते हैं, उनका मूल नाम वाणिज्य हारा है। उनके पास ऊंट घोड़े ऐसे साधन होते थे जिन पर लाद कर लोग व्यापार करने दूर दूर तक जाते थे, और इनको सारे रास्ते पता थे। ये उस जमाने के गूगल थे। तो दादाजी को पता था, उनका बेटा पोता साथ ही चलते थे, अपने आप उसको पता होता था कि कहाँ जाना है। इतने दूर दूर जाते थे, कहाँ मुड़ना, कहाँ रुकना, नदी कहाँ उथली है ताकि पार कर सकते वगैरह। They were expert, they were very rich people also. इसलिए ऐसे एक bharat और भारतीयता को समझकर हम अपनी कहानी के माध्यम से, शॉर्ट फिल्म के माध्यम से कहेंगे तो पैसा कमाना केवल हमारा, इसलिए bharat के लोग व्यापार करने दुनिया भर में गए, but we did not colonize them, we did not try to convert them, we did not try to plunder their resources, we did not try to enslave. गुलामों का व्यापार नहीं किया। लूट कैसे की, पूरा इतिहास है। एक अभी मैंने एक चुटकुला सुना, एक दूसरी कक्षा के बालक को उसकी माँ डांट रही थी कि तुम्हारे मैडम का फोन आया था स्कूल से कि तुम्हारे क्लासरूम में जवाब पॉलिटिकल होते हैं। सेकेंड ग्रेड स्टूडेंट को की कंप्लेंट थी, इसके जवाब पॉलिटिकल होते हैं, ऐसा माँ डांट रही थी। तो उसने माँ से कहा, teacher asked us why are pyramids in Egypt, I told they were too heavy for the British to steal, इसलिए है, थोड़े भी हिला सकते थे तो लेकर जाते, ऐसा उसका कहना था। अब ये इतना सही है, लेकिन bharat ने ये नहीं किया है। क्यों नहीं किया? अरे ये अपनी सोच है, मतलब वसुधैव कुटुंबकम है, वो दूसरे थे ही नहीं। रमन महर्षि को पूछा किसी ने, how should we treat others, उनका उत्तर था देर आर नो अदर्स। तो ये bharat है। तो अपने कैसे कैसे बातें कहानी के माध्यम से आते हैं। तो एक, एक अपने शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल में पहले दूसरे में एक छोटी फिल्म आई थी, वो मेरे दिल में ऐसी पक्की बैठ गई है। 5 डायलॉग केवल है, 3 मिनट की फिल्म है। यानी जब हम फिल्म बनाएंगे तो कम से कम short film should be really short actually, लेकिन एक दो वाक्यों में ऐसी बात छू जाती है, चुभ जाती है। एक 7th grade की एक बेटी स्कूल से अपना रिजल्ट लेकर आती है और द-, सीढ़ियों पर घर में प्रवेश करने के पहले माँ और बेटी बैठी है और माँ उसके रिजल्ट देख रही है। एक एक गणित में इतने मार्क मिले, हिंदी में इतने मार्क मिले। फिर इंग्लिश का पेपर आता है तो वहाँ 0 मिला है। तो माँ कहती है, बेटा इसमें तुमने कुछ लिखा क्यों नहीं? वो कहती है, माँ इसमें हमको हमारा सपना लिखना था इंग्लिश में। तब माँ कहती है कि बेटी तुम तो, तुम तो इंग्लिश मीडियम में पढ़ती हो, लिखा क्यों नहीं? वो कहती है, माँ हमें इंग्लिश सपने नहीं आते हैं। एक ही वाक्य कितने बात छू। माँ एकदम गंभीर होती है। फिर ये कहती है, बेटी मेरे सपने में कौन आते हैं? परी आती है, ये आते हैं, कौवे आते हैं, कछुए आते हैं, खरगोश आता है, नाना आते हैं, नानी आती है। अब तुम ही बताओ माँ, इनमें से कौन बोलता है अंग्रेजी में? वो और सीरियस होती है। और आखिरी का वाक्य है, वो कहती है, माँ हम सब कुछ तो अंग्रेजी में सीख रहे हैं, अब हमारे सपनों को तो अपनी जुबान में रहने दो। ए, कितनी छोटी है, अरे एक एक डायलॉग कैसा है। अभी मुझे एक नॉवेलिस्ट मिले, उनकी एक नई नॉवेल आई है, तो एक वाक्य, एक वाक्य इतना चुभ जाता है मन में। उस नॉवेल में उन्होंने एक वामपंथी कम्युनिस्ट ऐसे एक्टिविस्ट को एक व्यक्ति के माध्यम से एक वाक्य कहा केवल। तो वाक्य उसको कहता है, वो आदमी उस एक्टिविस्ट को कहता है कि कार्ल मार्क्स ने तुमको बताया कि धर्म अफीम है, इसलिए तुमने धर्म छोड़ दिया, लेकिन अफीम नहीं छोड़ी। ऐस एक वाक्य की फिल्म बन सकती है एक्चुअली। <laughs> हाँ? अरे शब्दों में ताकत है। तो ऐसे व्यंग हम देख सकते क्या?
एक बार कुरुक्षेत्र में एक संघ की बैठक थी, तो एक कार्यकर्ता मेरे साथ प्रबंधक के नाते था। वहाँ पलवल में वो बीई पढ़ रहा है। मैं तरुणों को, युवकों को हॉबी पूछता हूँ तो सिंगिंग, डांसिंग, प्लेइंग स्पोर्ट्स वगैरह, रीडिंग ऐसे आप बताते हैं। उसने बताया कि मैं शॉर्ट स्टोरी लिखता हूँ, कहानी लिखता हूँ। अब कहानी लिखने वाला कॉलेज स्टूडेंट हॉबी के नाते मुझे पहली बार मिला था। मैंने पूछा कैसे कहानी लिखते हो? तो उसने कहा कि अभी 2009 की बात है, लोकसभा के पार्लियामेंट इलेक्शन हो गए थे। उसने कहा कि मेरे रूममेट ने चैलेंज किया me to write a story on the elections. तो उसने कहानी लिखी, छोटी कहानी है, इतना बड़ा, इतना बड़ा व्यंग है उसमें। वो कहानी आता है कि एक जगह चुनाव की घोषणा हुई और चार उम्मीदवारों ने अपना कैंडिडेचर नामांकन दाखिल किया। वो चार उम्मीदवार के नाम थे air pollution, water pollution, soil pollution, food pollution. और हर एक ने कहा कि ह्यूमन बीइंग यही सिंबल मुझे चाहिए। अब चुनाव अधिकारी के सामने प्रश्न आया, एक को मिलेगा, बाकी को कुत्ता, घोड़ा, पेड़ ऐसा कुछ लेना पड़ेगा। तो चारों को बुलाता है, चारों उम्मीदवारों को, और कहता है कि you have to convince me कि तुमको ही क्यों चाहिए यह सिंबल मनुष्य का, मैं जिसके लिए कन्विंस होऊंगा उसको दूंगा, बाकी को अन्य चिन्ह लेने पड़ेंगे। फिर हर उम्मीदवार, उम्मीदवार का नाम याद करिए कौन कौन थे, हर उम्मीदवार कहता है कि ह्यूमन बीइंग चिन्ह सिंबल मुझे ही मिलना चाहिए, क्योंकि इस मनुष्य के, ह्यूमन बीइंग के मुझ पर बहुत उपकार है। इस ह्यूमन बीइंग ने मुझे जन्म दिया है और मुझे पाल पोस कर आज इतना बड़ा किया है, मैं चुनाव लड़ने के काबिल हुआ हूँ। यहाँ कहानी पूर्ण होती है। अब ये जो ह्यूमन बीइंग है, ह्यूमन सोसाइटी है, जिन्होंने ये चार विकराल समस्याएं खड़ी की है सारे दुनिया में, ये अनपढ़ नहीं है, गरीब नहीं है, पिछड़े नहीं है। तो so called most developed prosperous rich societies ने एक 400 वर्षों के जो साइंस का एडवेंट हुआ, 400 वर्षों में इतनी बड़ी समस्या है यहाँ खड़ी कर दी है। और bharat का एक समृद्ध संपन्न जीवन एटलीस्ट 20,000 इयर्स का, ऐसी कोई समस्या निर्माण नहीं हुई। यानी कितना बड़ा व्यंग उसने एक छोटी कहानी के माध्यम से रखा है। तो मुझे लगता है कि ऐसे एक bharat को धन कमाना अलग बात है। हम लक्ष्मी की साधना करते हैं, इसलिए लक्ष्मी पूजन होता है। अब मुझे तमिल वगैरह के बारे में पता नहीं, लेकिन हिंदी जहाँ जो भाषा मैं जानता हूँ वहाँ सभी जगह जब पूजन होता है घर में तब शुभ लाभ ऐसा लिखा रहता है, है ना? वो केवल लाभ नहीं लिखा है, ध्यान में ना, वो शुभ पहले आता है, बाद में लाभ आता है। तो इसका एक बड़ा महत्व है, इसका एक सांस्कृतिक महत्व है, इसका एक स्पिरिचुअल एस्पेक्ट है। मुझे कमाना भी है, लेकिन मेरे इसमें कैसे देखना है। तो दिसंबर 2015 तो मेरा प्रवास था अरुणाचल प्रदेश में। मैं दूध की चाय नहीं पीता हूँ, लाल चाय पीता हूँ। हम चार लोग थे उस समय, जो विभाग प्रचारक थे आज यहाँ पर बैठे हैं। तो दो ढाई घंटा यात्रा हुई तो कहीं ब्रेक लेने का विचार हुआ, तो एक होटल मिली तो वहाँ रुके। एक माता जी होटल चला रही थी। मेरे लिए नॉर्मल वो लाल चाय आई, बाकी तीन लोगों ने दूध की चाय पी। विभाग प्रचारक जो यहाँ बैठे अभी अभी क्षेत्र के प्रचार प्रमुख है, तो वो पेमेंट करने गए। तो मैंने देखा बैठे बैठे कि कुछ डिस्प्यूट है पेमेंट के बारे में। मैं काउंटर पर गया, डिस्प्यूट था। डिस्प्यूट ऐसा था, ये कार्यकर्ता उसको चार कप चाय के पैसे दे रहा था, लेकिन वो तीन कप के लेने के लिए तैयार थी। मैंने कहा बहन जी मैंने चाय पी है, हम चार लोग हैं, आपने चार कप चाय के पैसे लेने चाहिए। उसने कहा भाई साहब आपने पी वो चाय नहीं थी, पानी था, पानी के पैसे नहीं होते हैं। ये क्या बात है? अब वो महिला अनपढ़ नहीं थी, एकदम आधुनिक यूनिवर्सिटी में शायद नहीं पढ़ी होगी। And she had every right to calculate कि चाय पत्ती खर्च हुई है, गैस बर्न हुआ है, इलेक्ट्रिक चार्जेस है, होटल का किराया है, सर्विस चार्ज है, कप तो धोना है उसको। And here was a person who was insisting to pay, but something was stopping her. नहीं मेरा नहीं, मेरा नहीं। ये जेएनयू के लेडी प्राध्यापकों के साथ मैं बात कर रहा था जुलाई 2020 में, ये किस्सा बताया। एक प्राध्यापक ने कहा कि वो लोग लेह लद्दाख से कार से आ रहे थे, छोटे बच्चे साथ में थे, दूध की जरूरत पड़ी, रोड किनारे होटल देखकर गाड़ी रोकी, दूध गर्म करके लिया, पूछा कितना पैसा हुआ। उसने कहा बहन जी बच्चों के दूध के पैसे नहीं होते हैं। उसको आश्चर्य हुआ, जिस होटल में रुकी तो वहां डेढ़ सौ रुपया चार्ज करते थे इसके। ऐसे दस माताओं ने मुझे Bharat भर कहा कि उनके साथ यह हुआ, बच्चों के दूध के पैसे नहीं लिए। ये जो ऐसी अनेक बातें मैं कह सकता हूँ, और ये कोई रामायण काल के नहीं तो घोर कलयुग की कहानियां हैं। ये ईशावास्य उपनिषद का तेना त्यक्तेन भुंजीता का सीधा मैनिफेस्टेशन है।
कमाना है लेकिन त्याग भाव से कमाना है, भोगना है। एक हमारे विशाखापट्टनम के कार्यकर्ता क्षेत्र संघ चालक है, वो प्रवास पर जा रहे थे, 12 बजे एक जगह रुके भोजन के लिए एक छोटे होटल में। जैसे भोजन आया, खाना शुरू करने वाली, इतने में एक भिखारी बेगर उनके पास मांगने आए, इन्होंने जेब में हाथ डाला पैसा निकालने के लिए। तो होटल के मालिक ने देखा, इनको रोका, ऐसा नहीं कहा भाई साहब आज आप दोगे कल कौन देगा, ऐसे रोज आते, इनकी आदत खराब मत करो, ऐसा नहीं कहा। What is said was totally different. उन्होंने कहा भाई साहब ये मेरे होटल में आया है, आपको नहीं मुझे देना है। ये 2016 की बात है। यानी ईशावास्य उपनिषद का अगला जो श्लोक है महागृधा, उसका उदाहरण है। हम bharat को ठीक जानकर समाज में देखेंगे, will get ample examples where people are living it. इसलिए कोरोना काल में आखिरी बात कहूंगा, फिर कुछ प्रश्न के लिए लिखूंगा। कोरोना काल में यह बात देखी है, कोरोना पैंडेमिक दुनिया भर के सभी देशों में था, bharat के सिवाय in all the countries it was only the state machinery employees working, saving, serving people. Bharat is the only country in the world जहां पर सरकारी मशीनरी ने, एम्प्लॉयज ने खूब अच्छा काम किया जी जान से, परंतु लाखों की संख्या में लोग बाहर निकले हैं। और बाढ़ अर्थक्वेक के बाद जाकर सेवा देना अलग बात है, रेल का एक्सीडेंट हुआ तब जाना अलग बात है, जैसे उड़ीसा में हुआ था। एक हाईली इन्फेक्शस बीमारी है, मेरी जान को खतरा है, यह जानकर भी लाखों लोग, युवक युवती, महिला पुरुष, गांव में, ट्राइबल एरिया में, शहरों में बाहर निकले, सारे bharat में निकले। ये क्या है, क्यों निकले? It is the manifestation of spirituality. I was talking with some tribal girls in Chhattisgarh. मैंने पूछा क्यों किया, जान को खतरा है ये जानकर भी क्यों गए लोग बाहर? एक, एक बेटी ने कहा खड़े होकर, उसने इतना सुंदर उत्तर दिया है सिंपल भाषा में। उसने कहा क्यों किया मतलब मन नहीं मान रहा था, ऐसा उसने कहा। That is the reason actually. ये स्पिरिचुअलिटी का कनेक्शन ऐसा बन जाता है कि जो अपने नहीं वो भी अपने लगने लगते हैं। तो करने का मन होता ही है। हमारे यहाँ उसको धर्म कहा है। धर्म, close your capital I, open your eyes, then the circumference of we expands. तो जो हमारे नहीं वे भी अपने लगने लगते हैं। अपनों के लिए करना मन होता ही है। That is धर्म। उपासना रिलीजन है, रिलीजन धर्म के लिए होती है। धर्म स्वयं धर्म है। धर्म का इंग्लिश ट्रांसलेशन धर्म ही है।
जैसे घी को घी कहते हैं, ऐसे धर्म को धर्म कहते हैं, प्रसाद को प्रसाद कहते हैं, आरती को आरती कहते हैं, क्योंकि ये कंसेप्ट ही वहाँ नहीं है, इसलिए अलग शब्द नहीं है। तो ये इसको Bharat को हम ठीक समझे, इस Bharat की आध्यात्मिकता को जो आज भी दिख रही है। कुछ एबरेशंस है ऐसे जो गलत बातों को भी एक्सपोज करना है, लेकिन ये पहले से नहीं था, पहले कुछ और था, इसलिए फिर से उनको ठीक करना है, ऐसा विश्वास दिलाना। तो समाज परिवर्तन, समाज जागरण, एक अपनी पहचान के बारे में एक विश्वास जगाना, यह काम लोक शिक्षण का काम। हम ये फिल्म एक प्रभावी माध्यम है, क्योंकि उसमें ऑडियो है, विजुअल है, वहाँ पर अभिनय है, यानी सभी जितनी कला है, संगीत है, चित्रकला है, गायन है, वादन है, अभिनय है, ये सारी बातें एक साथ है इसमें, इसलिए it is more effective. इसलिए ज़रा सोच समझकर इसका ठीक से विचार करेंगे, it will be very effective for the creating awareness among the people. ये Bharat का Bharat जो नकारा गया है, सोया हुआ है, लेकिन इतने सारे प्रयत्न के बाद भी अभी टिका हुआ है, वो जग रहा है। अब ये जगने का प्रमाण धीरे धीरे बढ़ रहा है। इसके परिणाम हमको तो सारे Bharat में अनेक विविध क्षेत्रों में देखने को मिल रहे हैं। इसको जगाने में सबसे इजी, वेरी इफेक्टिव माध्यम घर बैठे बैठे मोबाइल पर भी आप देख सकते हैं, short film and documentary can be there. तो इसलिए इसके बारे में मुझे जो कहना था, और खूब विषय है, दो दो चार चार वाक्यों के भी ऐसी फिल्म बन सकती है, और हम प्रभावी रीति से अपनी कला को भी अभिव्यक्त कर सकते हैं, ऐसा मुझे लगता है।
मनमोहन जी, अ, मुझे आपसे एक, एक और सवाल पूछना है जल्दी से, और फिर हम ऑडियंस के लिए, अ, मंच खोल देंगे। अभी भी, अ, हिंदी फिल्म जगत हो या फिल्मी जगत हो, उसकी पकड़, अ, वामपंथियों के हाथों में है, और वो एक डेफिनेटली एक लेफ्टिस्ट नैरेटिव को प्रधान रखते हैं। आपने मुझे एक बार ही एडवाइस किया कि आप टैगोर का
स्वदेशी समाज, स्वदेशी समाज।
पढ़े हो जी, और मैंने पढ़ा, और मुझको अभी Tagore is one of our greatest writers ever, और वो पढ़ के मुझे लगा कि देखिए इसमें इनमें राष्ट्रीयता का भाव इतना था And yet he was doing creative work. और आजकल की युवा को यो, ये मैसेज होता है कि अब वर्ल्ड इज ग्लोबल, आप अपने रूट से अलग होइए, राष्ट्रीयता से अलग होइए, that is jingoism, और फिर you can be a great artist and creator. तो मैं चाहती हूँ कि हमारे इतने युवा दोस्त बैठे हैं यहाँ, उनको आप थोड़ा बहुत टैगोर के बारे में बताइए, क्योंकि मेरे लिए ये काफ़ी प्रभावशाली था जब आपने ये सजेस्ट किया।
Bharat का विचार ही वसुधैव कुटुंब का है, इसलिए Bharat परिवार के नाते ग्लोब को देखता है। जो पश्चिम का ग्लोबल आया है वो मार्केट के नाते देखता है। उन्होंने खूब शोषण किया है, अभी भी कर रहे हैं। इसलिए ग्लोबल पैरासाइट्स नाम की एक पुस्तक है, जो पढ़ना चाहे पढ़ें। तो पैरासाइट्स क्या होते हैं कि ऐसे जीव दूसरे जीवों का शोषण करके अपना पोषण करते हैं। उनका कहना है लेखक का, जेरेमी सीब्रुक बिनिन परेरा, दो लेखक है, गोवानीज क्रिश्चियंस है, सुंदर पुस्तक लिखी है कि पश्चिम का नेचर यह रहा है कि लूटना, एक्सप्लॉइट करना, शोषण करना, शोषण से पोषण करना। उन्होंने कहा कि their arms of exploitation kept on changing. First it was religion, then it was empire, now it is IMF, WTO, World Bank. स्पष्ट लिखा है। और बाद में वर्ल्ड बैंक में जो अधिकारी थे उनकी पुस्तक आई है, confessions of an economic hitman. ये ग्लोबल ग्लोबल का शब्द अलग है। Bharat सारी वसुधा को एक परिवार पहले से मानता आ रहा है, क्योंकि Bharat की जड़ें Bharat के सॉइल में जड़ी है। Bharat के विचार सारे केवल मानवता नहीं तो चराचर जगत को साथ लेकर चलने का रहा है। तो टैगोर ने ये दो बातें मुख्य मैं कहूँगा उनके बारे में, तीन बातें। पहला, उन्होंने I got attracted towards Tagore by one of his quote I read in Gujarati. मुझे आश्चर्य हुआ, मैंने कहा ट्रांसलेशन ठीक हुआ कि नहीं, इसलिए मैंने बंगाली कोट देखा, मुझे बंगला भाषा भी आती है तो बंगाली में वही था। फिर मैंने पूरा उनका स्वदेशी समाज ऐसे पढ़ा। वो कोट ऐसा है, अनेकता में एकता देखना और विविधता में ऐक्य प्रस्थापित करना, यही Bharat का अंतर्निहित धर्म है। Bharat विविधता को भेद नहीं मानता और पराये को दुश्मन नहीं समझता, इसलिए नए मानव समूह के संघात से हम भयभीत नहीं होंगे।
उनकी विशेषताओं को पहचान कर उनको प्रिजर्व करते हुए विदाउट डिस्ट्रॉइंग देम उनको साथ लेने की विलक्षण क्षमता bharat रखता है। आगे वो कहते हैं, इसलिए bharat में हिंदू, मुसलमान, बुद्ध, ईसाई परस्पर लड़ते हुए दिखेंगे, पर वे लड़कर मर नहीं जाएंगे। वे यहाँ एक सामंजस्य, एक बैलेंस स्थापित करेंगे ही। यह सामंजस्य अहिंदू नहीं होगा, वह होगा विशेष भाव से हिंदू। इतने क्लियरली हिंदुत्व की बात उन्होंने कही, यह बहुत महत्व की बात है। This quote attracted me. दूसरा उन्होंने कहा, सबसे पहले हमें हम कौन हैं वह बनना पड़ेगा। We have to be what we actually are. अब तक हम लोग इस हम के दूर भाग रहे थे, पश्चिम के नकल करते हुए। 2014 के बाद ये हम पहली बार प्रकट हो रहा है धीरे धीरे in every field of the national life. ये ध्यान में आता है। ये दूसरी बात है। और तीसरा उन्होंने कहा, स्वदेशी समाज में welfare state was never our tradition. ये पश्चिम का है, स्टेट नेशन कंसेप्ट वहां का है। Judiciary, foreign affairs, defence, security, ये चार विषय केवल राजा के पास होते थे। बाकी health, education, commerce, trade, industry, मंदिर, मेला, संगीत, नाटक, कला, इसके लिए समाज के अपने खुद की व्यवस्थाएं थी। इसके लिए राजकीय कोष से धन नहीं आता था। जैसे एक खंभे पर खड़ा तंबू है, वह खंभा टूटता है, तंबू जमीन पर आ जाता है। परंतु चार पांच खंभों पर खड़ा तंबू है, एक खंभा टूटता है, it will still be erect और थोड़ा डिशेप होगा, वो टूटे खंभे को फिर से खड़ा करने की सुविधा रहेगी। We had that arrangement. इसलिए bharat में, पश्चिम में नेशन स्टेट है, यहाँ समाज, पीपल are the राष्ट्र। इसलिए राज्याधारित नहीं, समाज आधारित राष्ट्र। इसलिए यहाँ पर की आक्रमण हुआ, राजा पराजित हुए, परकियों का राज्य भी आया, राष्ट्र हमेशा अपराजित रहा है। ये और, और एक पुस्तक आप अगर पढ़ सके, the star fish and the spider, उन्होंने इसी बात को कहा है कि स्पाइडर के सभी लाइफ सेंटर्स उसके हेड में कंसंट्रेट होते हैं। हेड क्रश करो, स्पाइडर is dead. लेकिन स्टारफिश ऐसी है, उसके लाइफ सेंटर पूरे बॉडी में बिखरे होते हैं। It is very difficult to kill a starfish. आप दो टुकड़े करेंगे तो आपको दो स्टारफिश मिलेंगे। बाकी समय कम है, उन्होंने खूब उदाहरण दिए हैं। इसलिए bharat ये विशेषता मुख्य थी। और टैगोर ने इस bharat की जो आध्यात्मिक सोल है इसको लेकर, और वो कल्चरल के सभी एस्पेक्ट में, ही वाज ए, यानी संगीत में, गीत में, कविता में, पेंटिंग में, एवरीवेयर तो सबके माध्यम से ये स्पिरिचुअलिटी, bharat का जो bharat तत्व है, यह देखता है। इसलिए टैगोर को सही में पढ़ना चाहिए हम सब ने।
अभी आ, सवाल अगर किसी के हैं तो हम I think दो सवाल ले सकते हैं, उतना समय है हमारे पास। और फिर आप आ, सवाल पूछने से पहले अपना परिचय दे दीजिएगा, फिर आ, सवाल पूछेगा, थोड़ा संक्षेप में क्योंकि समय उतना नहीं है। किसी को सवाल पूछना है?
तो आपने आपका सवाल नहीं पूछा, लेकिन वहां लास्ट वाला पूछ लो।
मैंने पूछा ना। अच्छा, मेरा लास्ट वाला, हाँ अच्छा, तो मैं पूछ लेती हूँ। आपको क्यों लगता है कि बॉली हिंदी फिल्म इंडस्ट्री शो बिजनेस में बिजनेस और शो ज़्यादा रहता है? I think Gajendra ji agree करेंगे। और बॉक्स ऑफिस पे अब जो फिल्में चल रही हैं वो आ, राष्ट्रीयता के बारे में है, राष्ट्रवाद के बारे में, वो ब्लॉकबस्टर हिट्स हो रही हैं। पर पहले के दौर में ये ऐसी फिल्में चल नहीं रही थी। पहली फिल्में चल रही थी वो एनआरआई लव स्टोरीज और गानों पे या डांस पे या फैशन पे। तो ये शिफ्ट व्यूअर्स में क्यों आया है, वो एक सवाल है। दूसरा सवाल मैं मैं सोचती हूँ काफ़ी दूरदर्शिता थी भारतीय चित्र साधना की कि शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल पे आपने इसको केंद्रित किया, क्योंकि आज जो माहौल है, स्पेशली जेन जी जिसे हम बुलाते हैं, आज के युवा पीढ़ी, उनका अटेंशन स्पैन बहुत छोटा है। पर कल मैं जब मैं ट्रेन में भी आ रही थी तो एक 19 साल की लड़की मेरे बगल में बैठी थी और पूरे रास्ते वो रील्स ही देख रही थी, एक मिनट की, दो मिनट की। तो ये बिल्कुल चेंज हो गया है और मुझे लगता है कि भारतीय चित्र साधना को मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहती हूँ कि आप लोगों ने इतने साल पहले देख लिया था कि consumption, viewer consumption taste are changing. तो ये दो मेरे सवाल।
पहले ऐसा कि bharat में इस राष्ट्र भाव को नकारने की एक फैशन चल पड़ी थी। हम जो है, दुनिया जिस bharat को जानती है, वेस्टर्न के प्रभाव में उस bharat को नकारना, एक नया bharat पश्चिम की नकल करता हुआ दिखाने की एक बीच में होड़ चली। लेकिन bharat के सर्वसामान्य जन में ये भाव पड़ा हुआ है, उसको डालना नहीं है, जगाना केवल है। तो जगाने के प्रयास भी चल रहे थे। इसलिए अभी क्यों क्या हुआ है, तो एक लंबी प्रोसेस चल रही थी। I will quote an editorial of Sunday Guardian जो ब्रिटेन से पब्लिश होता है। तो सिक्सटीन्थ मई 2014 को पार्लियामेंट के रिजल्ट्स आए, जब नरेंद्र मोदी पहली बार प्रधानमंत्री बने।
तो इट वाज फ्राइडे, तो संडे गार्डियन एटीन्थ में का इट कैरीज द एडिटोरियल, ये ध्यान में रखना है, it's an editorial not an article by some author from a weekly paper publish from Britain. उसका पहला वाक्य और Guardian also carried the same editorial on that day. उसका पहला वाक्य ऐसा है, तीन वाक्य बोलूंगा मैं, they are bold statements, I will call it. It says today eighteenth May 2014 may go well down in the history of India as Britain finally left India. ये वहां का पेपर कह रहा है। Narendra Modi's victory in these elections marks the end of a long era in which the structures of power did not differ greatly, through which Britain ruled this subcontinent. India under Congress Party was in many ways a continuation of British Raj by other means. ये उनके पहले तीन वाक्य, लेकिन इसका I call it bold statements. It's true, हिम्मत चाहिए कहने की, लेकिन इससे भी इंसाइटफुल एक वाक्य उन्होंने उस संपादकीय के ऊपर लिखा है, वो बहुत महत्व का है। वो ऐसा है, वो लिखते हैं that it should be obvious that the underlying changes in the Indian society has brought us Mr. Modi and not the other way round. यानी भारतीय समाज में जो परिवर्तन आए हैं उसके कारण मोदी आए हैं, उनके कारण परिवर्तन नहीं हुए हैं। तो ये परिवर्तन किसने लाए हैं? तो एक Bharat के अध्यात्म को लेकर जो शक्तियां चल रही है उसमें संघ भी एक है, अनेक साधु संत आध्यात्मिक, अनेक ऐसी आध्यात्मिक संस्था है, इन सब के क्यूमुलेटिव प्रयास से अब ये Bharat अपने स्वत्व की अपनी असली पहचान लेकर आगे बढ़ रहा है। इसलिए उसके बाद Bharat की फॉरेन पॉलिसी, Bharat की डिफेंस पॉलिसी, Bharat की इकोनॉमिक पॉलिसी, Bharat की एजुकेशन पॉलिसी, ये Bharat के स्व के प्रकाश में धीरे धीरे हो रही देख रहे हैं। इस Bharat को दुनिया मानने लगी, क्योंकि दुनिया इसी Bharat को जानती थी। प्रभात प्रकाशन ने चार वॉल्यूम्स पब्लिश किए हैं, द इंडिया दे सॉ। बाहर से जो लोग आए Bharat में, उन्होंने Bharat को जो देखा, वो Bharat उनको दिख, नहीं दिख रहा था बीच में, अब वो दिख रहा है। तो दुनिया भी आश्वस्त है, भारतीय सारा समाज गौरवान्वित है, सामान्य समाज, और बाकी लोग जो सो कॉल्ड है वो भी धीरे धीरे इस समाज के जागरूक से प्रभावित हो रहे हैं। Now they can not deny this, उनको धीरे धीरे इसमें आना पड़ेगा। यह Bharat की मूल प्रकृति है और ये चलने वाला है। Western concept of time is that it travels in a linear way.
And Bharatiya concept is time travels in a cyclic way, इसलिए काल चक्र कहा है हमारे यहाँ। तो काल चक्र में डिसेंड एसेंड चलने वाले हैं, ऐसा ही घूमता रहेगा। तो bharat का अभी एसेंट शुरू हो गया है, अब ये चलने वाला ही है, क्योंकि दुनिया को इसकी आवश्यकता है। इसलिए आत्म-, आत्मनो मोक्षार्थम जगत हिताय च, ये रामकृष्ण मिशन का स्टेटमेंट है। तो bharat के गौरव के लिए, विश्व के कल्याण के लिए bharat का आगे बढ़ना आवश्यक है। डॉक्टर राधाकृष्णन की पुस्तक है हिंदू वे ऑफ लाइफ, सबने पढ़ने, उन्होंने कहा, बहुत पहले लिखे उन्होंने कि इस कॉन्फ्लिक्ट रिडन वर्ल्ड सॉल्यूशन क्या है? The entire humanity if has to live in prosperity, peace, harmony with the limited sources on the planet. Bharat only has the philosophy, Bharat only has the experience, and Bharat only has the history of doing it. उन्होंने कहा कि इस सारे के लिए there is only one Hindu solution ही है। तो ये हिंदू या नॉट हिंदू केवल रिलीजन नहीं है, एक वे ऑफ लाइफ है, और वो बहुत अच्छा बेसिक bharat की मूल आत्मा है। उसको नकारने के कारण bharat का पुरुषार्थ प्रकट नहीं हुआ। टैगोर ने कहा सबसे पहले हमें हम जो है वह बनना पड़ेगा। अब उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। We are not ashamed और apologetic of our cultural religious identity. ऐसा bharat सारे विश्व को अपने आगोश में लेने का उसका, उसका इतिहास है, उसका अनुभव है, उसका नेचर है, क्षमता भी है। वो क्षमता लानी है हमको, मतलब है, सोई है, लाना पड़ेगा। और ये शॉर्ट फिल्म एक बहुत इफेक्टिव माध्यम है और यंग लोग स्वयं कर सकते हैं। मोबाइल से भी एक शॉर्ट फिल्म बन सकती है, और क्योंकि बहुत आसानी से हम लोगों तक पहुंचते, सोशल मीडिया ने बहुत बड़ी क्रांति की है एक्चुअली। और इसलिए इस bharat को ठीक ढंग से देखना, उसको एक इमेजिनेशन से एक कहानी के रूप में लाकर bharat के सत्य विचार को कहानी कथा के माध्यम से सारी कला का उपयोग करते हुए प्रस्तुत करना, इसमें जो क्रिएटिविटी है, एक आनंद है, एक आत्मिक समाधान है, एक प्रकार का लोक जागरण प्रशिक्षण भी है, एक मल्टीपल बेनिफिट छोटे से इस काम से हो सकता है। इसलिए ये शॉर्ट फिल्म डॉक्यूमेंट्रीज के माध्यम से हम अपनी कला को अभिव्यक्त करेंगे, bharat को समझने का प्रयत्न करेंगे, bharat को जगाने का प्रयत्न भी करेंगे। Thank you very much.